नमस्कार जी, आप सभी का Education Knowledge TV चैनल पर हार्दिक स्वागत करता हूं। मैं हूं आपका साथी देवपाल। कैसे आप सभी? अगर आप हरियाणा विद्यालय शिक्षा बोर्ड के स्टूडेंट हैं, क्लास दसवीं के, क्लास बारहवीं के, चाहे आप रेगुलर से हैं चाहे आप ओपन स्कूल से हैं, सभी के लिए वीडियो है भाई। सात सवालों के जवाब आप सभी को इस एक वीडियो में ही मिलने वाले हैं और आप सभी की डिमांड पर यह वीडियो बनाई जा रही है। आप वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा, अपने सभी दोस्तों के साथ SHARE कीजिएगा। तो आप सभी का कॉमन से सवाल है और सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाले सवाल है। पहला सवाल है कक्षा दसवीं और क्या मेरिट मिलेगी, यानी कि आप सभी काफ़ी सारे कमेंट करते हैं, मेरे पास कॉल भी करते हैं और बार बार पूछते हैं कि सर दसवीं कक्षा में हम सभी को पास कर दिया गया है रेगुलर को, क्या हमें मेरिट दी जाएगी? तो भाई हरियाणा विद्यालय शिक्षा बोर्ड की तरफ से साफ इनकार कर दिया है, मेरिट किसी को नहीं मिलेगी, लेकिन किसी को फेल भी नहीं किया जाएगा, यानी कि सभी को पास किया जाएगा, मेरिट आपको नहीं मिलेगी। दूसरा सवाल जो कि बार बार पूछा जाने वाला है, बारहवीं सॉरी दसवीं कक्षा के लिए ही क्या बोर्ड ही मार्कशीट जारी करेगा? बहुत सारे स्टूडेंट कंफ्यूज है क्योंकि हरियाणा बोर्ड इस बार एग्ज़ाम ही नहीं ले रहा है और क्या बोर्ड इस बार मार्कशीट देगा या फिर स्कूल की तरफ से ही कोई मार्कशीट हमें दी जाएगी। तो भाई इस पे जानकारी हमें मिली है कि हरियाणा विद्यालय शिक्षा बोर्ड जैसे पहले मार्कशीट देता था उसी प्रकार से ही इस बार भी मार्कशीट दी जाएगी, कोई फेरबदल नहीं है। तीसरा सवाल आपका है, दसवीं क्या मेरिट पाने के लिए एग्ज़ाम देने होंगे और देने होंगे तो कब देने होंगे? तो भाई ये साफ कर दिया है हरियाणा बोर्ड ने, अगर आपको मेरिट चाहिए तो आपको एग्ज़ाम देने पड़ेंगे और आपको एग्ज़ाम कब देने पड़ेंगे इस पर अभी फैसला नहीं लिया गया है कि आपको एग्ज़ाम इस महीने से देने हैं, इस दिन से देने हैं, लेकिन हम आपको बता देते हैं कि आपके जो एग्ज़ाम हैं वो आपके अगस्त में संभावित हो सकते हैं कि आपके अगस्त में हरियाणा बोर्ड आपके एग्ज़ाम ले। ठीक है भाई, अगर आप मेरिट चाहते हैं। और आप सभी का चौथा सवाल है, कक्षा दसवीं का रिजल्ट कब जारी होगा? बार बार पूछे जाने वाला रिजल्ट के बारे में कमेंट और मोस्ट पॉपुलर आपका सवाल है, तो आपको बता देते हैं हरियाणा विद्यालय शिक्षा बोर्ड अपने रिजल्ट में जुटे हुए हैं, सभी कर्मचारी और आपका रिजल्ट तैयार किए जा रहे हैं। इंटरनल असेसमेंट के आधार पर आपके जो परिणाम हैं जून के फर्स्ट वीक में जारी कर दिए जाएंगे। उसके बाद बारहवीं कक्षा का सवाल है, बारहवीं के एग्ज़ाम कब होंगे? तो भाई बारहवीं के एग्ज़ाम आप सभी जानते हैं कि बारहवीं के एग्ज़ाम पोस्टपोन्ड किए हुए हैं, फ़िलहाल रद्द नहीं हुए हैं, परमानेंटली रद्द नहीं हुए हैं। इस पर चर्चा होगी एक जून को। ठीक है, अगर इसको पोस्टपोन्ड के बाद परमानेंटली अगर इसे रद्द करते हैं तो उसको भी आपको बताएंगे, अगर आपके एग्ज़ाम लेंगे तो भी बताएंगे। एग्ज़ाम आपके अभी बताया गया है कि एग्ज़ाम आपके होंगे।
उसके बाद बारहवीं, क्या हम भी प्रमोट होंगे? तो भाई आप भी प्रमोट हो सकते हैं, क्योंकि बहुत सारे हैशटैग चले हुए हैं ट्विटर पर और सरकार को बताया जा रहा है कि इस प्रकार से कि कोरोना फैला हुआ है, हमारे एग्ज़ाम भी आप रद्द करो, हमें भी प्रमोट करो इंटरनल असेसमेंट के आधार पर। बहुत सारे स्टूडेंट चाहते हैं, लेकिन बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे भी हैं जो कि पढ़ने वाले हैं और अच्छे नंबर लेना चाहते हैं, वे चाहते हैं कि हमारे एग्ज़ाम हो। तो भाई जैसा भी आपको को पॉसिबल लगे कि एग्ज़ाम होने चाहिए या फिर नहीं होने चाहिए, कमेंट कर दीजिएगा। उसके बाद सवाल है बारहवीं का ही, और जो कि ओपन स्कूल के हैं दसवीं और बारहवीं के, वे पूछ रहे हैं कि सर हमारा क्या होगा, हमें एग्ज़ाम देने पड़ेंगे या फिर नहीं देने पड़ेंगे। तो भाई आपका भी एक जून को ही फैसला आएगा ओपन स्कूल के लिए भी, लेकिन ओपन स्कूल को जहाँ तक कहा गया है कि एग्ज़ाम देने ही पड़ेंगे, आपको पोस्ट पोस्टपोन्ड किए हुए हैं आपके एग्ज़ाम वो देने पड़ेंगे, परमानेंटली रद्द नहीं होंगे। जैसी कोई जानकारी मिलती है वो भी आपको बताएंगे भाई, ठीक है। चैनल ज़रूर SUBSCRIBE करके रखिएगा, सभी के साथ SHARE कीजिएगा। धन्यवाद।